भारत की पहचरान एक अच्छे और आस्तिक देश के तोर पर पूरी दुनिया में महशूर है लेकिन जितनी यहां आस्ता है उससे कही ज़ादा अंदविश्वाश और डर लोगों में है और इस डर का अंदविश्वाश का किसी उम्र से कोई लेना देना नहीं है ना ही इस बात से लेना देना है कि तुम कितने पड़े हुए हो कैसी सोसाइटी में रहते हो क्योंकि दुनिया में सब मुम्किन है इसलिए कई बार कुछ चीजे होती है तो बहुत सारी बना दी जाती है और ऐसा होना भारत में बिलकुल आम बात है और ये सब सिर्फ भारत में ही नहीं हर देश में होता है जाहे फिर वो जपान हो या फिर अमेरिका क्यों न हो आज हम आपको बताएंगे जब कभी हमारे घर में कोई बिमार बढ़ जाता है और हर तरीके से इलाज करवाने पर भी कोई फाइदा नहीं होता तो हम इसी तरह के अन्विश्वास में फस जाते हैं लेकिन ये भी सच है की कुछ चीजे सच होती हैं लेकिन कई बार लोग अपने परिशानियों का इलाज तलाशने गलत और धोके बाज लोगों के जाल में फस जाते हैं लेकिन कई बार पूरा का पूरा समाज, एक जुटे अन्विश्वास का शिकार होता जाता है जिसके कारण लोग डर के साई में जीने लगते हैं आपको बता दें कि भारत में ऐसा कई बार हुआ है जैसे की काले बंदर की अववा रात को रोती प्यास माँगने वाली चुडेल का डर और अभी हाली में का एक कुस्सा जिसने पूरे देश की ओरतों को डर के साई में डाल दिया था हम बात कर रहे हैं चोटी काटने वाली चुडेल की अववा के बारे में आपको बता दें भारत में इस बात की अववा बहुत तेजी से फैली थी इस किस्से में जिसने पूरे देश की ओर्तों को डर के साई में डाल दिया यानि चोटी काटने वाली चुडेल की अववा इन अववाओं का कोई सबूत नहीं मिलता ना ही कोई गुनेगार पकड़ा जाता लेकिन एक बात जरूर होती है कि वो ये इस तरह की अववाई आती है और फिर अचानक गाए हो जाती है अजीब बात तो ये है कि अब ऐसे अववाई उड़ती है तो इन अववाओं के शिकार लोग भी सामने आ जाते है और आज हम आपको ऐसी ही एक अव्वा के बारे में बताने जा रही है जिसका पूरा का पूरा गाउ आज तक सच मानता है आपको बता दे जिस अव्वा के बारे में बताने जा रही है उसके कवाई ये बताते है कि एक बार बैंगलोर में एक गाउ में एक रात को लोगों की अ कुछ दिन बाद उस गाउं में ऐसी वारदाताएं बढ़ने लगी और इसी के साथ बढ़ने लगी नले बाद चुडेल की अव्वा। लोगों का मानना था कि एक चुडेल रात को साड़े बारा बजे के करी दर्वाजा खोलने को कहेगी और तुम्हारे किसी परिजन की आवाज निकलेगी ताकि लोग दर्वाजा जल्दी खोरें और परिजन भी ऐसा जो घर से बाहर हूँ लोगों की बढ़ती मौत को देखते ह उनको किसी नए एक उपाई बदाया उपाई ये था कि सब लोग अपने दर्वाजे पर नल्लेबा लिख ले जिसका मतलब होता है कलाना और वो चुडेल कती भी यही थी पहले तो वो दर्वाजे खोलने को कहती थी लेकिन फिर नल्लेबा लिखा देख अगले दिन आती थी कुछ दिन ऐसे ही चला लेकिन फिर जैसे बाकी अवाओं को अंध हो जाता है वैसे ही इस बात का भी अंध हो गया और ये बात बिलकुल शांत हो गई लेकिन आज भी उस गाओं के लोग नल्लेबा चुडेल से बहुत डरते हैं लेकिन ये बात आज तक नहीं खुली कि इन लोगों को किस ने मारा और हर रात को कौन दर्वाजे खोलने के लिए कहता था अब इन बातों में कितनी सच्छाई है ये तो वहां पेव रहते होए लोग ही जानते हैं ऐसी ही खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रही नेक्स नाई न्यूज और मैं हूँ आपके स साथी का कौर